हेलो दोस्तों, dhan ने अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में रिसेंटली यानी मई जून 2024 में कुछ न्यू और यूनिक फीचर्स ऐड करें। आपको पता ही है कि dhan का जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है one of the best trading platform है इस इंडस्ट्री का, इंडिया की अगर हम बात करें तो। और इस बात से तो आप लोग भी एग्री करते होंगे क्योंकि ऑप्शंस में ही अलग ही ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म लाया है और मेन जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है उसमें भी बहुत सारे फीचर्स दिए गए हैं। अगर अभी हम 2-3 साल पीछे चले जाएं तो बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं dhan में जिसके लिए हमें पहले अच्छा खासा अमाउंट पे करना पड़ता था, और कुछ फीचर्स ऐसे भी हैं जो अमाउंट पे करने के बावजूद भी हमें नहीं मिलता था, और वो सारा कुछ यहाँ पे हमें फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो बहुत सारे लोग यूनिक फीचर्स के नाम से ही वीडियो को क्लोज करके चले जाते हैं, तो वो नहीं करना। एटलीस्ट आप सारे यूनिक फीचर्स को एक बार देख जरूर लीजिए, पता नहीं कौन से फीचर्स आपके काम की हो और कौन सा फीचर्स आपके लॉस को प्रॉफिट में कन्वर्ट कर दे, या फिर जहाँ पे प्रॉफिट कम हो रहा उस प्रॉफिट को मैक्सिमाइज कर दे। तो एक बार इस वीडियो को कंप्लीटली वॉच कीजिए और सारे फीचर्स को एक बार आप एनालाइज जरूर कीजिए। तो चलिए डायरेक्ट हम dhan के मेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आते हैं और जो फीचर्स है उसके बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे होम के बगल में आपको मार्केट दिखेगा, इस मार्केट्स पे आपको क्लिक करना। मार्केट पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लाइव दिखेगा, उसके नीचे इस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद तीसरा काम करना है आपको मार्केट स्कैनर पे क्लिक करना है। ये काफ़ी यूनिक फीचर्स और काफ़ी एडवांस फीचर दिए गए हैं। जैसे आप मार्केट स्कैनर पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लेगा और यहाँ पे आपका स्टॉक्स फिल्टर होके आना शुरू हो जाएगा। अब ये स्टॉक्स किस बेसिस पे फिल्टर होगा? ब्रेकआउट के बेसिस पे, यानी वो स्टॉक्स फिल्टर होगा जिसने डेज लो को ब्रेक करा और वो स्टॉक्स भी फिल्टर होगा जिसने डेज हाई को ब्रेक करा है। जैसे आप यहाँ पे देखो स्क्रीन पे अगर आप देखो तो डेज लो वाला स्टॉक्स आपको दिख रहा होगा। वैसे ही हम बॉटम में जाते हैं तो डेज हाई वाला स्टॉक्स दिखेगा। अभी डेज हाई वाला यहाँ पे नहीं दिख रहा है, लेकिन टाइम टू टाइम ये चेंज होते रहते हैं क्योंकि मार्केट का सेंटीमेंट निगेटिव है, इसलिए डेज लो वाला यहाँ पे हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे मल्टीपल सेटिंग्स भी है, जैसे यहाँ पे आपका सेटिंग्स का बटन है, मैं हाईलाइट कर देता हूँ, सेटिंग्स का बटन है यहाँ पे। अगर आप इस सेटिंग्स के बटन पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे जो आपका ये स्कैनर काम करेगा based on days high days low जो हमने सेट किया है, weekly high weekly low, monthly high monthly low, इन सब के बेसिस पे आप स्टॉक्स को फिल्टर कर सकते हैं। और यहाँ पे आप अपने लिए स्ट्रेटजी भी सेट कर सकते हैं। जैसे अगर हमें उस स्टॉक्स में बाई करना है जिसने वीकली हाई को ब्रेक करा है, तो आप वीकली हाई वाला जो सेगमेंट है उसको आप चूज कर लीजिए, या फिर उस स्टॉक्स को सेल करना है जिसने वीकली लो को तोड़ा है। वैसे ही आप अपने हिसाब से चाहो तो मंथली हाई और मंथली लो वाला भी चूज कर सकते हो। कौन सा स्टॉक्स अपर सर्किट पे है, लोअर सर्किट पे है, moving average 9 day, 50 day, 100 day, 200 day, इन सब क्राइटेरिया के बेसिस पे। और कौन सा स्टॉक 52 वीक हाई के नज़दीक है, कौन सा स्टॉक्स 52 वीक लो के नज़दीक है।
कौन से स्टॉक्स में हमें 5% का रिकवरी देखने को मिला है, 5% का फॉल देखने को मिला है। तो मल्टीपल स्कैनर है, मल्टीपल ऑप्शंस है आपके पास। अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन से स्कैनर का इस्तेमाल करना है ट्रेडिंग स्ट्रेटजी फॉर्म करने के लिए। तो यहाँ पे अब इसका इस्तेमाल कैसे करना है, फॉर एग्जाम्पल कोई स्टॉक्स है जो रिकवर कर रहा है, यानी मार्केट का सेंटिमेंट निगेटिव है और स्टॉक्स भी नीचे जा रहा, तो सबसे पहला जो रिकवरी हमें आएगा वो कहाँ पे देखने को मिलेगा, स्टॉक्स में हमें सबसे पहला रिकवरी देखने को मिलेगा और वो फिर रिकवरी ट्रांसफर होगा आपका इंडेक्स में। तो स्टॉक्स में रिकवरी हम कैसे फाइंड करेंगे, इसके लिए यहाँ पे आपका स्कैनर है। कौन सा स्टॉक्स अपने लो से 5% रिकवरी दिखाया है, कौन सा स्टॉक्स अपने हाई से 5% फॉल दिखाया, यानी मार्केट का सेंटीमेंट अगर पॉजिटिव है और वहां से मार्केट अपना ट्रेंड चेंज कर रहा है तो सबसे पहले स्टॉक्स ट्रेंड चेंज करेगा। तो उस ट्रेंड चेंज को भी आप इस स्कैनर के जरिए पहले ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इसको आप अपने ट्रेडिंग में भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। और ये सारे फीचर्स आपको dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आपका डीमैट अकाउंट dhan में है तो जो मैंने आपको सेक्शन बताया उस सेक्शन वाइज आपको ओपन करना है। अगर आपका डीमैट अकाउंट dhan में नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप फ्री में dhan में ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो इसलिए मैं बोलता हूं कि एक बार आप वीडियो को देखिए और सारे फीचर्स को एनालाइज कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। अगर फीचर्स पसंद आता है तो यूज़ कीजिए, नहीं पसंद आता है तो जो आप पहले से यूज़ कर रहे थे वही यूज़ कीजिए, कुछ भी आपका पैसा नहीं जा रहा है यहाँ पे। ये जो मार्केट स्कैनर है इसका आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने एफ एन ओ स्टॉक्स लिया, आप चाहो तो निफ्टी 50 में ले सकते हो, निफ्टी 100, निफ्टी 200 और निफ्टी 500। तो यहाँ पे आपके पास डिफरेंट ऑप्शंस है, बस आपको सिलेक्ट करना है कि आपको कौन सा ऑप्शन चूज करना है। तो यहाँ पे हमने एक पहले फीचर्स के बारे में डिस्कस करा है, वो क्या था, वो था आपका मार्केट स्कैनर, जो कि मार्केट सेगमेंट में जाके लाइव सेक्शन में जाके आपको मिलेगा। ये था पहला। अब यहीं पे मार्केट सेगमेंट में लाइव में ही आपको दूसरा एक्शन देखने को मिलेगा, वो है आपका मार्केट एक्शन। तो चलिए मार्केट एक्शंस वाला जो बटन है उस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, S three, S two, S one, pivot, R one, R two, R three. तो जो लोग मार्केट में ट्रेड करते हैं उनको पता ही है कि आर वन are to क्या दिखा रहा है, ये रेसिस्टेंस को डिनोट कर रहा है। और S one, S two, S three ये क्या डिनोट कर रहा है, ये सपोर्ट को डिनोट कर रहा है। और यहाँ पे जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल है ये किस बेसिस पे, ये है आपका बेस्ड ऑन पाइवट लेवल्स, और ये काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट होता है। और कौन कौन सा स्टॉक्स कौन कौन से सपोर्ट रेजिस्टेंस को होल्ड कर रहा है, कौन कौन से सपोर्ट रेजिस्टेंस को तोड़ रहा है, आप नीचे में यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये भी एक ज़बरदस्त स्कैनर है जो कि बड़े काम की चीज़ है, और इन सब के बेसिस पे आप इंट्राडे में आसानी से काम कर सकते हैं। और आप चाहो तो यहाँ पे तीन चार दिन के लिए भी आप ट्रेडिंग सेटअप ले सकते हैं, यानी यहाँ पे आप काफ़ी हद तक स्विंग ट्रेडिंग के लिए भी जा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फीचर्स भी दिए गए हैं। और जो लोग ऑप्शंस में काम करते हैं, dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ऑप्शंस ट्रेडर के लिए अलग ही ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बनाया गया है, तो उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। बस थोड़ा सा इंतजार करना है, जो मेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में फीचर्स है पहले उसके ऊपर बात कर लेते हैं, फिर हम ऑप्शंस के ऊपर अलग से बात करेंगे। तो यहाँ पे हमने दूसरा फीचर्स भी देख लिया जो कि हमारे बड़े काम की है। तीसरा फीचर्स जो इसी सेगमेंट में मिलेगा वो है आपका ट्रेंडिंग ऑन dhan. तो इस पे हम क्लिक करते हैं, ये समझने की बात। तो यहाँ पे आपको क्या दिखा रहा है कि dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में कौन-कौन सा स्टॉक्स है जो कि ट्रेंड में। और आपको बताइए कि dhan अब छोटा मोटा ब्रोकरेज फॉर्म नहीं है, ये काफ़ी बिग ब्रोकरेज फॉर्म है और यहाँ पे काफ़ी नंबर ऑफ पीपल ट्रेड भी करते हैं। तो जो भी कुछ यहाँ पे ट्रेंड कर रहा है वो मार्केट पे खासा इम्पैक्ट जरूर क्रिएट करता है। और अगर आप इसके बेसिस पे एक्ट करें ना करें, लेकिन dhan में क्या ट्रेंड में चल रहा है उसको आपको एक बार पता करना जरूरी है। इसलिए जो भी आप काम करते हैं एक बार dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे आना है और यहाँ पे क्या ट्रेंड में चल रहा है वो आपको पता करना जरूरी है। यानी सबसे पहले हमें क्या देखना है, मोस्ट सर्च स्टॉक्स, कौन से स्टॉक्स को सबसे ज़्यादा खोजा गया वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। कौन से स्टॉक्स को सबसे ज़्यादा बॉट किया गया है dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। कौन से स्टॉक्स को सबसे ज़्यादा सेल किया गया है, सेल करने वाला लिस्ट में आपका वोडाफोन आइडिया है। कौन सा स्टॉक्स है जो कि सबसे ज़्यादा डिलीवरी में बाई करा गया पोर्टफोलियो के लिए, वो यहाँ पे देख सकते हैं। एमटीएफ के लिए मोस्ट प्लेज स्टॉक्स, यानी मल्टीपल ऑप्शंस है, एक बार आप जरूर देख लीजिए, जो भी आपके हिसाब से सुटेबल बैठता है वो ट्रेडिंग में आप इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक और यूनिक फीचर्स है जो कि dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म मिलेगा, वो है आपका आईपीओ। कौन कौन सा आईपीओ ओपन है और कौन कौन सा मेजर आईपीओ आने वाला है वो सब कुछ आपको यहाँ पे दिखेगा। देख सकते हैं कौन कौन सा एसएमई आईपीओ का भी लिस्ट देखने को मिल जाएगा। प्रॉब्लम ये रहता है कि एसएमई आईपीओ का लिस्ट हमें नहीं मिलता है, लेकिन यहाँ पे आप मिल जाएगा। और यहाँ पे आप आईपीओ को प्री अप्लाई भी कर सकते हैं। जैसे इसी आईपीओ में प्री ओपन हो गया तो यहाँ पे हम अप्लाई पे क्लिक करते हैं। देखिए ये आईपीओ आपका कल ओपन होगा, यानी थर्टी फर्स्ट ऑफ मे को ओपन होगा, लेकिन अभी से ही इस आईपीओ हम प्री अप्लाई कर सकते हैं। प्लेस बिड फॉर करने के बाद यहाँ पे हम आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये ऑप्शंस भी आपको dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म मिल जाता है। आईपीओ खोलने से पहले आप सारा काम कर सकते हैं, मैंडेट को भी अप्रूव कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम कुछ और यूनिक फीचर्स देखते हैं। तो यहाँ पे आपको लाइव ऑप्शंस के बगल में स्टॉक्स का ऑप्शन दिखेगा, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे, इसका जो मेन फीचर्स है O इक्वल टू एच और O इक्वल टू लो। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि ओपन इक्वल टू हाई और ओपन इक्वल टू लो, ये कौन-कौन से स्टॉक्स ने यहाँ पे फॉर्म करा है वो यहाँ पे आपको क्लियर आइडिया मिल जाएगा।
जैसे यहाँ पे हम ओपन इक्वल टू हाई पे क्लिक करते हैं तो देखिए कौन कौन सा स्टॉक्स ने यहाँ पे फॉर्म करा है, आपको क्लियरिटी के साथ समझ में आ जाएगा। जैसे बिरला सॉफ्ट आपका क्या फॉर्म किया, open equal to high form किया है। तो इसके बेसिस पे हम स्ट्रेटजी बना सकते हैं। वैसे ही ओपन इक्वल टू लो कौन कौन से फॉर्म किया, इंटरग्लोब एविएशन अभी इस लिस्ट में पहला ही नाम दिख रहा है, बाकी और भी कोई स्टॉक्स अगर आता है तो वो नाम आपको यहाँ पे दिख जाएगा। तो ओपन इक्वल टू हाई और ओपन इक्वल टू लो, इसके बेसिस पे आप स्कैल्पिंग ट्रेडिंग आसानी से कर सकते हैं। यानी जो ट्रेड हम बहुत जल्दी इंप्लीमेंट करते हैं और बहुत जल्दी एग्जिट करते हैं, वो सब ट्रेड आप ओपन इक्वल टू हाई और लो के बेसिस पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे और भी मल्टीपल फीचर्स हैं जिसके बारे में हम डिस्कस नहीं कर रहे हैं, आप जाके चेक भी कर सकते हैं। हम वही फीचर्स को कंसीडर कर रहे हैं जो कि आपके काम आ सकता है एज अ ट्रेडर। तो अब हम यहाँ पे आते हैं फ्यूचर्स पे। तो जो भी लोग एफ एन ओ में काम करते हैं उनके लिए कहानी यहाँ से स्टार्ट हो गया है। तो एफ एन ओ पे आपको कोई भी फ्यूचर वाले स्टॉक्स पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको बिल्डअप पे आना, ठीक है। बिल्डअप पे जैसे ही आएंगे आपको क्या दिखेगा, जैसे यहाँ पे हमने निफ्टी वाला चार्ट ले लिया, कोई भी स्टॉक्स बैंक निफ्टी फिन निफ्टी को भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं और आप यहाँ पे मॉर्निंग से ही देख सकते हैं। अब देखिए मॉर्निंग से ही हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, नाइन फिफ्टीन से nine thirty short buildup, nine thirteen से nine forty five short buildup, nine forty five से टेन आपका शॉर्ट बिल्डअप। यानी मार्केट में क्लियरली हमें शॉर्ट बिल्डअप देखने को मिल रहा है। और इसके बाद मार्केट का डायरेक्शन भी क्या था, मार्केट का डायरेक्शन भी नीचे साइड की तरफ था। तो ये भी हमें एक आइडिया दे देता है कि मार्केट का ट्रेंड और सेंटिमेंट और डायरेक्शन किस तरफ रहने वाला है। और अगर मार्केट में शॉर्ट बिल्डअप हो रहा और हमारा कोई स्ट्रेटजी जो हमें बता रहा है कि यहाँ पे आप बाई साइड की तरफ जाइए, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, अपने ट्रेड को लेने से पीछे हट जाएंगे। यानी जो हमारा यहाँ पे लॉस हो सकता था उस लॉस को भी प्रोटेक्ट करने का काम करता है। तो ये आपको मल्टीपल तरीके से हेल्प करता है। ये आपके ऊपर है कि आप इसका कितना बेहतर और कितना प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल करते हैं। और ये सारा features as a options trader आपको पता होना चाहिए। इसके बिना अगर आप ऑप्शंस में काम करते हैं तो आपका ट्रेडिंग सेटअप कंप्लीट नहीं हो सकता है, कंप्लीटली सिक्योर नहीं बन सकता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको एक और चीज़ क्लियर कर देता हूँ। जैसे कहीं पे हमें ब्रेकआउट दिखा और ब्रेकआउट के बाद अगर हम बाई साइड की तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पे हमें लॉन्ग बिल्डअप चाहिए। अगर लॉन्ग बिल्डअप नहीं आ रहा तो इस ब्रेकआउट के लिए नहीं जाएंगे क्योंकि ये ब्रेकआउट आपका ट्रैप साबित हो सकता है। वैसे ही अगर कोई सपोर्ट को तोड़ा है और यहाँ पे हम बिकवाली के लिए जा रहे हैं बेस्ड ऑन ब्रेकडाउन, तो हमें यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे हमें शॉर्ट बिल्डअप चाहिए, यानी शॉर्ट के तरफ से, सेलर्स के तरफ से भी हमें सपोर्ट चाहिए। सपोर्ट मिल रहा है तो इस ब्रेकडाउन पे ट्रस्ट करेंगे, नहीं मिल रहा है तो इस ब्रेकडाउन पे नहीं जाएंगे। तो इस तरीके से भी आप इस डेटा का मदद ले सकते हैं। अब कुछ लोग कमोडिटी में काम करते हैं और वो बोलते हैं कि सर हमारे लिए dhan में क्या है, तो मैं उनके लिए भी जल्दी से बताना चाहूँगा। आपको मार्केट्स में आना है, मार्केट्स में आने के बाद आपको यहाँ पे फ्यूचर्स के बगल में आपको कमोडिटी दिखेगा, इस पे आपको जाना है। और यहाँ भी कहाँ पे ओआई में गेन हो रहा है, कहाँ पे ओआई में लूज हो रहा है, टॉप वॉल्यूम कहाँ है, वैल्यू वाइज कहाँ कहाँ पे, प्राइस गेनर कौन कौन सा, प्राइस लूजर कौन कौन सा, यानी यहाँ पे मल्टीपल स्कैनर काम करते हैं, जो कि आपको इस तरह के स्कैनर कमोडिटी मार्केट में बहुत कम मिलेगा। तो कमोडिटी ट्रेडर भी dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपके लिए भी काफ़ी एडवांस फीचर दिए गए हैं। और जिनको भी ये सारे फीचर्स का इस्तेमाल करना है, dhan में ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट ओपन होना जरूरी है। जिनका पहले से है वो फीचर्स को इस्तेमाल कीजिए, नहीं है तो फिर से बता रहा हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके आप फ्री में dhan में ट्रेडिंग डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और एक और चीज़, अगर आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से dhan में ट्रेडिंग और डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको कोई एनुअल मेंटेनेंस चार्ज भी नहीं लगेगा, ये बेनिफिट भी आपको मिल जाएगा। तो कुछ भी पे नहीं करना है, बस फीचर्स का इस्तेमाल करना है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में ऑप्शंस ट्रेडर को एक खास इंपॉर्टेंस दिया गया, इसलिए ऑप्शंस ट्रेडर के लिए अलग ही ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बनाया गया। और मैंने बोला भी था कि इसके ऊपर हम डिटेल से डिस्कस करेंगे, तो चलिए उसके ऊपर बात करते हैं। तो यहीं पे आपको होम सेक्शन में आना है और होम सेक्शन में अगर आप नीचे आते हैं तो देखिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, ऑप्शंस ट्रेडर, इस पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही इस पे आप क्लिक करेंगे तो एक अलग सा ही प्लेटफॉर्म यहाँ पे ओपन हो जाएगा और इस प्लेटफॉर्म में भी बहुत सारे यूनिक फीचर्स दिए गए हैं। तो चलिए सबसे पहले हम एक एक करके बात करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम आ जाते हैं एनालाइज सेक्शन में, और एनालाइज सेक्शन में यहाँ पे हम बात कर लेते हैं स्ट्रेडल चेन। स्ट्रेडल चेन के ऊपर हमने डिफरेंट वीडियोस में बात किया है और स्पेशली जब मार्केट आपका एक्सपायरी रहता है, चाहे निफ्टी का एक्सपायरी हो, बैंक निफ्टी का हो, फिर निफ्टी का, तो उसमें स्ट्रेडल चेन का बड़ा ही इस्तेमाल होता है। या फिर मार्केट में जब हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिलते हैं तो भी इसका हम इस्तेमाल करते हैं। अब ये स्ट्रेडल चेन हमें क्या दिखाता है, एक स्ट्राइक प्राइस दिखाता है और उस स्ट्राइक प्राइस का एक स्ट्रेडल प्राइस दिखता है। स्ट्रेडल प्राइस का मतलब क्या है, जैसे यहाँ पे बाईस तीन सौ का स्ट्रेडल प्राइस है टू फिफ्टी करीब, यानी बाईस तीन सौ के कॉल साइड का प्रीमियम प्लस बाईस तीन सौ के पुट साइड का प्रीमियम, दोनों को आप ऐड कर देंगे तो आपका स्ट्रेडल प्राइस आ जाएगा। दोनों को ऐड करके 250 या फिर 258 जो भी है वो आ जाएगा। यही हमारा स्ट्रेडल प्राइस दिखाता है। यानी यहाँ पे हर एक स्ट्राइक प्राइस का एक ही प्राइस दिखेगा, दोनों कॉल और पुट साइड को कंबाइन करके। और यहाँ पे पीसीआर की मदद से हम एक बेहतर स्ट्रेटजी बना सकते हैं, स्पेशली जब पीसीआर आपका 0.5 के नीचे हो या फिर 2 के एबव हो। इसके ऊपर हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो रिसेंटली ही बनाया, उस वीडियो का लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आप आई बटन पे भी क्लिक करके देख सकते हैं।
dhan का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म एडवांस है, इसलिए ऑप्शंस के लिए एक अलग ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बनाया गया, लेकिन इसमें भी आप अपना पोर्टफोलियो चेक कर सकते हैं, पोजीशंस चेक कर सकते हैं, ऑर्डर चेक कर सकते हैं। ये नहीं कि फिर से हमें अपना पोजीशंस ऑर्डर देखने के लिए मेन ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में जाना पड़े, तो जहां पे आप हैं वहीं पे सारा काम कर सकते हैं, यानी आपके सहूलियत के हिसाब से यहाँ पे डिजाइन किया गया है। इसलिए स्पेशली ऑप्शंस ट्रेडर और इंट्राडे ट्रेडर dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को बहुत ही ज़्यादा लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, इसलिए dhan बहुत ज़्यादा धीरे-धीरे पॉपुलर हो रहा है। अगर आपने अभी नाम नहीं सुना है तो मेरे मुंह से अगर आप पहली बार नाम सुन रहे हैं तो अगले एक दो महीने में आप कहीं ना कहीं से दो तीन बार और dhan का नाम जरूर सुन लेंगे। इसलिए इस फीचर्स को आप देखिए और इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कीजिए। अगले फीचर्स पे आते हैं तो यहाँ पे आपका एक स्ट्रेटजी बिल्डर दिखेगा। तो अगर आपको ऑप्शंस में खुद से स्ट्रेटजी बनाना है आता है तो dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म बहुत कुछ दिया गया, नहीं आता है फिर भी दिया गया, बस थोड़ी देर इंतजार करना उनके लिए बताता हूँ जिनको ऑप्शंस में हेजिंग स्ट्रेटजी बनाने नहीं आता है। तो अगर आपको बनाने आता है तो खुद से आप यहाँ पे स्ट्रेटजी क्रिएट कर सकते हैं, कौन सा स्ट्राइक प्राइस का कॉल पुट ऑप्शंस बाई करना है और उसके हिसाब से आपका यहाँ पे पे ऑफ चार्ट भी बन के तैयार हो जाएगा। अब फास्ट क्रिएट का ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पे मैं हाईलाइट कर देता हूँ और इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे इस पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे मल्टीपल स्ट्रेटजी दिखेगा, bull call spread, bull put spread, short strangle, short iron butterfly. जैसे यहाँ पे हम शॉर्ट आयरन बटरफ्लाई पे बात करते हैं तो यहाँ पे हमें एक रेंज दे दिया, यानी मार्केट अगर आपका 22,500 से लेके 22,600 रेंज में रहता है तो ये हमें प्रॉफिट देगा। और ये आपका 30 मई के एक्सपायरी वाला, तो इसको हम 6 जून वाला कर लेते हैं क्योंकि अगर हमें इलेक्शन बेस्ड स्ट्रेटजी बनाना है तो इसकी मदद लेना होगा। तो यहाँ पे आप आसानी से एक्सपायरी भी चेंज कर सकते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे हमें रेंज मिल गया है 22,300 से लेके 22,700 और मार्केट अभी है कहाँ पे, मार्केट की बात करें तो 22,500 करीब, यानी यहाँ पे हमारा 200 पॉइंट ऊपर भी प्रोटेक्टेड है, 200 पॉइंट नीचे भी प्रोटेक्टेड है। ऐसे ही आप चाहो तो स्ट्राइक प्राइस में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके आप 500 पॉइंट ऊपर भी प्रोटेक्ट कर सकते हो और 500 पॉइंट आप नीचे भी प्रोटेक्ट कर सकते हो। और इसके बेसिस पे आप अभी से 6 जून तक के लिए जो इलेक्शन में वॉलेटिलिटी आएगा उसके बेसिस पे भी आप स्ट्रेटजी बना सकते हो। नहीं बनाने आता है तो यहाँ पे मल्टीपल स्ट्रेटजी है, आप चेक कीजिए कि आपको क्या चाहिए, उसके हिसाब से आपका यहाँ पे स्ट्रेटजी बन जाएगा। ऐसे ही आपका call ratio spread, different strategy आपको मिल जाएंगे जो कि मार्केट के डिफरेंट डायरेक्शंस में आपके ट्रेड को हेज करके देगा। अगर आपको ये सब करने नहीं आता है तो आपके लिए भी यहाँ पे dhan में ख्याल रखा गया है। आपको प्री बिल्ड पे आना है। प्री बिल्ड में आने के बाद बस आपको ये डिसाइड करना है कि मार्केट का डायरेक्शन बुलिश है या फिर बेयरिश है।
अगर आप ये डिसाइड कर लेते हैं बुलिश है तो बुल कॉल स्प्रेड वाला स्ट्रेटजी आप अप्लाई कर सकते हैं, bull put spread, call ratio spread. अगर आपको बुल कॉल स्प्रेड नहीं आता है, क्या होता है, तो यहाँ पे देखिए जैसे बुल कॉल स्प्रेड स्ट्रेटजी है, इसमें क्या किया गया है, कॉल ऑप्शंस को बाई करा गया जिसका प्रीमियम है पच्चीस रुपये और कॉल ऑप्शंस को सेल भी करा गया जिसका प्रीमियम है आठ रुपये। यानी यहाँ पे एक चीज़ क्लियर हो गया कि बुल कॉल स्प्रेड में क्या होता है, हम कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं जिसका प्रीमियम हाई हो और हम कॉल ऑप्शंस को सेल करते हैं जिसका प्रीमियम कम हो। तो इस तरीके से आप call bull call spread strategy भी सीख सकते हैं काफ़ी आसानी से, वो भी प्रैक्टिकल वे में, जो कि आपको हमेशा पूरे लाइफ टाइम तक याद रहेगा। वहीं अगर आपको मार्केट का डायरेक्शन भी नहीं पता है, बेयरिश है या फिर बुलिश है, तो आप यहाँ पे नॉन डायरेक्शन चले जाइए या फिर एनी डायरेक्शन चले जाइए, तो उसके हिसाब से भी आप यहाँ पे स्ट्रेटजी बना सकते हैं। जैसे यहाँ पे आपका शॉर्ट आयरन बटरफ्लाई हो गया, शॉर्ट आयरन कॉन्डोर हो गया, शॉर्ट स्ट्रैडल आपका बनके तैयार हो गया। एनी डायरेक्शन के हिसाब से long iron butterfly, long iron condor. तो इस तरीके से किसमें क्या करना है वो सब कुछ यहाँ पे है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो सिंपली आप यहाँ पे एग्जीक्यूट पे भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर इन सब का पे ऑफ चार्ट देखना है तो सी इन बिल्डर पे क्लिक करके आप पे ऑफ चार्ट भी देख सकते हैं कि जो स्ट्रैटेजी आप सोच रहे हैं वैसा कुछ मिल रहा है या नहीं मिल रहा है। और यहाँ पे थोड़ा बहुत आप स्ट्राइक प्राइस में चेंजेस करके पर्सनल मॉडिफिकेशंस भी कर सकते हो। तो आपने देखा कि dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में कितने सारे फीचर्स दिए गए हैं और टाइम टू टाइम बहुत सारे फीचर्स ऐड भी किए जाते हैं। तो इसलिए dhan के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को आप एक बार इस्तेमाल जरूर कीजिए, क्योंकि यहाँ पे हमें कुछ पे करना नहीं पड़ रहा है। इसलिए मैं बार-बार बता रहा हूँ कि आप एक बार इस्तेमाल जरूर कीजिए ट्रेडिंग और डीमैट अकाउंट ओपन करके, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और जो फीचर्स हमने बताया, अब आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इन सब में से आपका पसंदीदा फीचर्स कौन सा है, कौन से फीचर्स जो कि आपको सबसे बेहतर लगता है वो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। आपके कमेंट का इंतजार रहेगा। सो that's all, इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और इंफॉर्मेटिव कंटेंट के साथ। जय हिंद।